नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of indian football. And सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे भाई aiff के बारे में। तो aiff के प्रेसिडेंट kalyan chaubey जी से यहाँ पे भाई aiff के कुछ जो टॉप ऑफिशियल्स है वो अभी नाराज चल रहे हैं regarding the his statement about the Asian Games की जो स्कोर सिलेक्शन हुई और उसमें जो चेंज हुए उसके बारे में। रिसेंटली हम सबको पता है कि यहाँ पे 22 मेंबर की ओरिजिनल एशियन गेम की स्कोर अनाउंसमेंट हुई थी, लेकिन उसमें बाद में चेंज करके हमारे तीन सीनियर मोस्ट प्लेयरों को डाला गया। तो इसके ऊपर यहाँ पे हमारे जो प्रेसिडेंट साहब है उन्होंने ऐसा स्टेटमेंट दिया था कि यहाँ पे जो aiff के ऑफिशियल्स है जिन्होंने स्पोर्ट मिनिस्ट्री के सामने प्रेजेंटेशन दिया था regarding the participation in Asian Games, उन्होंने वहां पे चेक नहीं किया गया था कि जो ओरिजिनल स्कोर सबमिट हुई है उसमें इन तीन प्लेयरों के नाम थे कि नहीं थे। और पूरा मैटर जब मेरे को पता चला तो मैंने ये मैटर अपने हाथ में लिया और क्विकली रिएक्ट करके यहाँ पे एशियाड कमेटी को क्या बोलते हैं कि रिक्वेस्ट डाली कि इन तीन प्लेयरों को यहाँ पे अलाउ किया जाए और उसके बाद में उनको क्लियरेंस मिली। तो इसके ऊपर यहाँ पे जो टॉप ऑफिशियल्स है उनका ऐसा कहना है कि जो ये, ये पूरा स्टेटमेंट है ये इमेच्योर स्टेटमेंट है, क्योंकि यहाँ पे kalyan chaubey जी को पूरा मैटर पता था कि क्यों यहाँ पे जो ओरिजिनल स्कोर थी उसमें तीन प्लेयरों का नाम नहीं थे और उसको बाद में क्यों डाले गए। तो यहाँ पे कुछ शॉकिंग रिविलेशन भी यहाँ पे टॉप ऑफिशियल ने किए हैं, जिसमें सबसे पहला तो ये किया गया है कि यहाँ पे जब साफ चैंपियनशिप का फाइनल खेला गया उसी दिन यहाँ पे aiff के टॉप मैनेजमेंट को पता लग गया था कि यहाँ पे sport ministry indian football team को यहाँ पे एशियन गेम्स में लेके नहीं जाने वाली। यानी कि आपको पंद्रह बीस दिन पहले ही पता था कि यहाँ पे एशियन गेम्स में हमारी टीम नहीं जाने वाली और उस टाइम पे यहाँ पे aiff ने एक्सेप्ट कर लिया था इस फैक्ट को कि यहाँ पे हम नहीं जा रहे। लेकिन जब 15 जुलाई को यहाँ पे स्पोर्ट मिनिस्ट्री का ऑफिशियल लेटर अनाउंसमेंट होता है और उसके बाद जिस तरह से पब्लिक का और indian football फैंस का जो बैकलैश आता है, उसके बाद यहाँ पे aiff ने फिर से रिकंसिडर किया कि यहाँ पे अब हमें स्पोर्ट मिनिस्ट्री को कन्विंस करना पड़ेगा, क्योंकि लोगों की और फैंस की इतनी ज़्यादा डिमांड आने लगी है और इतना ज़्यादा ये हाइप्ड अप टॉपिक बन चुका है। तो उसके बाद उन्होंने फिर से क्या बोलते कि जो क्या स्पोर्ट मिनिस्ट्री को कन्विंस करने की कोशिश चालू की। तो इसीलिए यहाँ पे जो ओरिजिनल स्कोर है उसमें यहाँ पे क्योंकि पता था कि नहीं जाने वाले और अगर जाने भी वाले तो यहाँ पे क्या बोलते कि ऐसे प्लेयरों को लेके जाए कि जो जिसको एक्सपोजर की मतलब ज़रूरत है, जिनको यहाँ पे isl में भी रेगुलर गेम टाइम नहीं मिल रहा है या फिर नेशनल टीम में भी उतना ज़्यादा मौका नहीं मिल रहा, तो इस तरह के जो अंडर 23 के प्लेयर है उसको लेके क्या बोलते कि एशियन गेम्स में जाया जाए। तो एक एज ए एक्सपोजर टूर इसको कंसिडर किया जा रहा था। लेकिन जब ये पूरा आ, क्या बोलते कि मुद्दा ही उतना ज़्यादा हाई लेवल पे चला गया और अब जब आपने स्पोर्ट मिनिस्ट्री के क्लियर स्पेशल केस में क्लियरेंस लेके और ये सब चीज़ किया है, तो अब जाके इसमें सिर्फ आपको क्या बोलते हैं कि एज ए पार्टिसिपेशन करने से नहीं चलेगा, अब आपको यहाँ पे रिजल्ट भी ला के देना पड़ेगा, यानी कि आपको आ, क्या बोलते हैं कि मेडल विनिंग पोजीशन में आना पड़ेगा। तो इसीलिए फिर ये स्क्वाड में चेंज किया गया। उसके अलावा जो उन्होंने दूसरा रीजन दिया है वो दिया है यहाँ पे कि जो स्क्वाड सिलेक्शन किया जाता है उसमें पूरा जो से होता है वो यहाँ पे हमारे जो हेड कोच है igor stimac साहब उसका होता है, तो इसीलिए इसमें ना तो कोई ऑफिशियल का कोई कुछ से होता है, तो ये भी उन्होंने एक रीजन दिया है। तीसरा रीजन उन्होंने ये दिया है कि जो ये स्कोर सिलेक्ट करने का एक और रीजन ये भी था कि ऐसे प्लेयरों को सिलेक्ट किया जाए कि जो isl क्लब्स में बेंच पे बैठ रहे हैं या फिर उतना ज़्यादा मौका नहीं मिल रहा है। उसका रीजन ये है कि यहाँ पे उस टाइम पे isl भी आपका स्टार्ट हो रहा है, एशियन गेम के साथ आपका isl भी चल रहा होगा और उसके अलावा एएफसी कंपटीशन भी है, तो यहाँ पे काफ़ी सारे क्लब्स आप उनके जो मेन प्लेयर्स है उनको यहाँ पे रिलीज नहीं करेंगे और उसके रिगार्डिंग अभी भी अनसर्टेनिटी है। यहाँ पे नो डाउट स्क्वाड अनाउंसमेंट जरूर हो चुका है, लेकिन अभी भी एफएसडीएल एंड क्लब की ओर से यहाँ पे क्लियरेंस आना बाकी है। और जो कि हमारे कोच साहब ने भी बोला है रिसेंटली इंटरव्यू में कि यहाँ पे जो मेन चीज़ होगी वो होगी कि कितने क्लब यहाँ पे कौन कौन से प्लेयरों को रिलीज करने के लिए रेडी है। तो ये कुछ रीजंस यहाँ पे aiff टॉप ऑफिसर्स ने दिए हैं कि ये सारी सिचुएशन यहाँ पे हमारे जो प्रेसिडेंट साहब है उनको पता थी, फिर भी उन्होंने ऐसा स्टेटमेंट दिया और पूरा जो ब्लेम है वो यहाँ पे क्या बोलते हैं कि aiff के टॉप ऑफिशियल्स के ऊपर यहाँ पे डाल दिया, जो कि सही बात नहीं है। तो ये बेसिकली ये ऐसा उनका कहना है। Let me know guys आप क्या सोचते हो इस पूरे सिनारियो के बारे में, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। Moving on to the next news is regarding guys हमारे जो कोच साहब है igor stimac साहब, उन्होंने यहाँ पे रिसेंटली एक इंटरव्यू में बोला है कि आगे आने वाले तीन चार सालों में अगर इसी तरह से indian football फैंस जिस तरह से अभी सपोर्ट दिखा रहे हैं उसी तरह से सपोर्ट दिखाते रहे और टीम के ऊपर और मेरे ऊपर अगर उन्होंने ट्रस्ट दिखाया तो definitely I will do my best to make India into the eight top eighty in you can say कि FIFA ranking and top ten in Asia मैं ज़रूर ला के पहुंचा दूंगा। और जिस तरह की हम अट्रैक्टिव ब्रांड ऑफ फुटबॉल है वो हम आगे आने वाले टाइम में ज़रूर खेलेंगे। उसके अलावा उन्होंने एक चीज़ और भी बोली है कि यहाँ पे अभी भी जितना क्या बोलते हैं कि सपोर्ट चाहिए indian football रिगार्डिंग वो अभी भी नहीं है, इतना काफ़ी नहीं है, और भी आगे आने वाले टाइम में हमें क्योंकि इतने इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट आ रहे हैं तो और भी ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप क्या सोचते हो गाइज इस बारे में कि क्या यहाँ पे जो igor stimac साहब है उनको यहाँ पे आगे आने वाले तीन चार सालों में एक्सटेंशन मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि उनकी जो कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन की बात भी है वो भी यहाँ पे काफ़ी जोरों शोरों से चल रही है और सितंबर से पहले उन्होंने बोला है कि मेरे को क्लैरिफाई चाहिए कि मैं आगे आने वाले तीन चार सालों में कंटिन्यू कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। उसके बारे में उन्होंने ये भी बोला कि अगर नहीं कर रहा हूँ तो हम एज ए हम पार्टेड वेज कर लेंगे एज अ फ्रेंड, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये उन्होंने बोला है। Moving on to the third news is regarding guys हमारे जो वुमेन्स टीम के कोच है Thomas Denerby, जिनकी भी वापसी हुई है, उन्होंने भी यहाँ पे वुमेन्स टीम के वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन के लिए बात रखी है। उन्होंने भी बोला है कि 2027 है जो ये वुमेन्स टीम के लिए रियलिस्टिक है कि वहाँ पे हमारी जो वुमेन्स टीम है वो क्वालिफाई कर सकती है वर्ल्ड कप के लिए, एंड उसके लिए no doubt there will be lot of hard work. And उन्होंने एक चीज़ और बोली है कि यहाँ पे आगे आने वाली जितनी भी फीफा विंडो है कोई भी यहाँ पे हमारी जो वुमेन्स टीम है अब उनको मिस नहीं करनी होगी, यानी कि वहाँ पे हर फीफा विंडो में जिस तरह से मेंस में आपने हर फीफा विंडो में यूटिलाइज करते हुए एक एक टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर रहे हो, मैचेस आपने अरेंज किए, उसी तरह से उन्होंने ये भी बोला है कि यहाँ पे वुमेन्स टीम के लिए भी हम चाहते हैं कि इसी तरह से जितनी भी फीफा विंडो आए उसमें हमारी जो वुमेन्स टीम है वो खेले, ताकि और भी ज़्यादा एक्सपोजर मिले और और भी ज़्यादा हम बेहतर परफॉर्मेंस आगे आने वाले टाइम में कर पाए। और ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन में आपको indian football वुमेन्स टीम जरूर फीफा वर्ल्ड कप में देखने को मिले। Moving on to the next news is regarding guys यहाँ पे मुंबई सिटी, तो मुंबई सिटी ने यहाँ पे जो अपना पहला प्री सीजन मैच है थाईलैंड में वो यहाँ पे PT Prachuap FC जो कि थाई लीग का क्लब है उनके सामने खेला है और यहाँ पे थ्री नील से ईजी विक्ट्री उन्होंने हासिल की है। होरहे परेरा डियाज, उसके अलावा विपिन एंड बिपिन सिंह ने यहाँ पे गोल विनीत राय और क्या बोलते हैं कि बिपिन सिंह ने गोल स्कोर किया है, तो तीन नील की उन्होंने यहाँ पे प्री सीजन मैच में विक्ट्री हासिल की है। Moving on to the last news, जो कि यहाँ पे एक शॉकिंग न्यूज़ आ रही है एंड ये सभी indian football फैंस को यहाँ पे जितना हो सके यहाँ पे रेस करना चाहिए। Thanks to Dhanraj भाई ऑल्सो जो जिन्होंने ये पहले न्यूज़ यहाँ पे uh, सभी के लिए बताई है, वो है भाई यहाँ पे जो स्टेट एफ है उनकी जो Corruption है उसकी कोई सीमा की हद नहीं है। एमपी का उन्होंने यहाँ पे एक उनको यहाँ पे जो न्यूज़ मिली है वो है एमपी फुटबॉल एसोसिएशन की कि यहाँ पे कोई यूथ लेवल का टूर्नामेंट हो रहा है और उसमें जिस तरह की कंडीशन है और जिस कंडीशन में यहाँ पे बच्चों को रखा गया है प्लेयरों को, I think वो इन ह्यूमन कंडीशन है। एक ही रूम में यहाँ पे दो दो टीमों को चालीस बच्चों को रखना, पानी की पानी गिरना, जिस तरह से नहाने की कंडीशन है, जिस तरह से प्लेयरों को लेके जाया जा रहा है, जिस तरह से वहाँ पे मेडिकल फैसिलिटी के नाम में कुछ नहीं है, तो ये दिखाता है कि ये तो सिर्फ एमपी की बात की गई है, यहाँ पे एमपी की बात बाहर आ रही है। ऐसे मतलब आपके जो जितने भी स्टेट एफएस है उसमें से दो तीन को छोड़ के सारे ही स्टेट एफएस में सिमिलर से ही सिचुएशन है कि यहाँ पे aiff से पैसे ले लेते हैं और नाम का टूर्नामेंट करते हैं और जो जिस हालत में क्या बोलते हैं कि टूर्नामेंट करते हैं पूरा पैसा अपने जेब में डाल देते हैं और प्लेयरों को यहाँ पे कुछ यहाँ पे क्या बोलते हैं कि फैसिलिटीज़ नहीं देते हैं। तो I think as a indian football fans ये अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम जो इस तरह के स्टेट एफ है, आप भी अपने आसपास चेक कीजिए कि आपके स्टेट में आपके डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन में क्या हो रहा है और एटलीस्ट आप इन्फॉर्मेशन गैदर कीजिए और उसको हमारे साथ शेयर कीजिए, जो भी कंटेंट क्रिएटर है उनके साथ शेयर कीजिए, ताकि हम भी यहाँ पे अपना क्या बोलते हैं कि इसको यहाँ पे प्लेटफॉर्म पे रख पाए और और भी ज़्यादा जो aiff के जो टॉप ऑफिशियल्स है उस तक ये बात पहुंचे, क्योंकि ये ज़रूरी है। यहाँ पे इस तरह की सिचुएशन में आपको एक्शंस लेना ही पड़ेगा, अदरवाइज हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं indian football को आगे ग्रो करने के लिए वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि जो आपका रास्ता है वो यहाँ पे स्टेट एफएस के थ्रू ही जाएगा। aiff चाहे कितना भी कुछ कर ले, अगर स्टेट एफएस में यहाँ पे स्टेट एफएस ने यहाँ पे कुछ ग्राउंड लेवल पे कुछ काम नहीं किया तो आपका कोई मतलब आपकी सारी मेहनत पानी में फिर मिल जाएगी। तो ये वाला सिचुएशन है। तो I think ये एक काफ़ी ज़्यादा कंसर्न रेजिंग करने वाली चीज़ है कि जिस तरह की सिचुएशन यहाँ पे स्टेट एफएस में है, कुछ कुछ स्टेट एफएस में तो पूछो ही मत, मतलब इतना ज़्यादा Corruption है कि सिर्फ नाम के टूर्नामेंट होते हैं। तो that's it regarding guys indian football and I hope कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। Keep supporting indian football, don't forget to like share subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।